जब यूएस ने डिसाइड कर लिया था कि भाई हमें इंसानों को चाँद पे भेजना है और वहाँ से उनको वापस भी लेके आना है, तो वहाँ पे बहुत छोटी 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 काफ़ी ऐसी चीज़ें थी जिनने बहुत बड़ा रोल प्ले किया, जिसमें से एक थी trajectory. अगर आप किसी इंसान को धरती से लेके जाएँगे और उसको चाँद पे बिठाएँगे, चाँद से वापस लेके आएँगे, तो रास्ता कौन सा लेंगे? आप सीधा चाँद पे जाएँगे या आप घूम के जाएँगे? आप जाएँगे कैसे? यहाँ पे ऑर्बिटल डायनामिक्स की बात करें या मैथमेटिक्स की बात करें या फिजिक्स की बात करें या बेसिक कुछ कॉमन सेंसेस की बात करें, तो सब कुछ का एक परफेक्ट मिक्सचर बनता है और फिर डिसाइड होता है कि किस तरीके से the best and the most safest path होगा, यानी किस रास्ते मुझे इन इंसानों को, इन एस्ट्रोनॉट्स को चाँद पे भेजना है और वहाँ से इनको वापस लेके आना है। अगर दोस्तों अपन अपोलो की ट्रेजेक्ट्रीज देखें, Apollo मिशन की ट्रेजेक्ट्रीज देखें कि किस तरीके से वो धरती को छोड़ के निकले और चाँद पे पहुँचे, तो एक बहुत ही पिक्यूलियर चीज अपने को दिखाई देगी, वो है कि फिगर 8 बन रहा है। रेदर मैं बोलूंगा इन्फिनिटी का सिंबल बन रहा है, ना कि 8 का सिंबल बन रहा है, और वो भी थोड़ा सा स्क्यूड है, यानी अगर टू द स्केल बनाया जाए तो कुछ ऐसा 8 बनेगा जिसका एक लोब तो बहुत बड़ा है, एक छोटा है, या फिर इन्फिनिटी का एक ऐसा सिंबल मान लो जिसका एक लोब बड़ा है, एक लोब छोटा है। कभी-कभी तो देख के ऐसा लगेगा कि यार कहीं हाइब्रिडाइजेशन तो नहीं हो गया, ये एसपी हाइब्रिडाइजेशन हो जाता है, उसके बाद एक लोब लंबा और एक लोब छोटा हो जाता है ना, जैसे कुछ उस तरीके से। तो ये हो गया थोड़ा सा केमिस्ट्री का फ्लेवर जो अपन क्लास इलेवंथ में पढ़ते हैं केमिकल बॉन्डिंग में, लेकिन बात फिजिक्स की है, बात ग्रेविटेशन की कर रहे हैं। सो, दोस्तों अपन अब देखेंगे कि जो अपोलो ट्रेजेक्ट्रीज थी वो स्पेसिफिकली इसी रास्ते क्यों गई। अब देखो कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट हैं जो मेरे जेई और नीट के जो दोस्त हैं जो फिजिक्स का ग्रेविटेशन चैप्टर क्लास इलेवंथ में करते हैं वो अप्रिशिएट कर पाएँगे, और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी वैसा ही कोई फिनोमिना वो देखते हैं। अगर मैं दो मासेस को लूं तो उन दोनों मासेस के बीच में कोई एक ऐसा पॉइंट होगा जहां पे ग्रेविटेशनल नल पॉइंट होगा, या दो पॉजिटिव चार्जेस लूं या दो नेगेटिव चार्जेस लूं तो उनके बीच में भी कोई एक ऐसा पॉइंट एग्जिस्ट करेगा जो कि इलेक्ट्रोस्टैटिकली नल होगा, यानी वहां पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड वैक्यूम होगा। तो जिस तरीके से चार्जेस के बीच में एक ऐसा पॉइंट एग्जिस्ट कर रहा है, वैसे ही मासेस के बीच में भी एक ऐसा पॉइंट एग्जिस्ट करता है जहां पे ग्रेविटी का जो फील्ड है वो कम हो जाएगा। इसका क्या लेना देना? इसका ये लेना देना है, यानी अगर मैं उस पॉइंट के आसपास जाऊँगा तो शायद मुझे कम जोर आएगा, मुझे कम एफर्ट लगाने पड़ेंगे एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाने में। क्यों? अगर मैं धरती से निकलता हूं और उस न्यूट्रल पॉइंट तक पहुँच जाता हूं और उस न्यूट्रल पॉइंट के बियॉन्ड मून की ग्रेविटी अगर अच्छी है तो क्या तो मेरे को अपनी साइड अट्रैक्ट करके मुझे अपने ऑर्बिट में घुमा ले। ये तो एक एस्पेक्ट हुआ दोस्तों। इसके अलावा अपन ने रिसेंटली एक और वीडियो किया था gravitational slingshot and gravity assist का, जहाँ पे अपन ने देखा था कि एक नॉर्मल स्पेसक्राफ्ट जुपिटर या किसी भी बड़े प्लेनेट से, हो सकता है वो चाँद ही क्यों ना हो, हो सकता है अर्थ ही क्यों ना हो, उनकी ग्रेविटी से, उनके मोमेंटम से थोड़ी सी एनर्जी चुरा के, थोड़ा सा मोमेंटम चुरा के अपनी स्पीड बढ़ा लेता है और अपना डायरेक्शन चेंज कर लेता है। और इसके बेस्ट दो एग्जाम्पल हैं, वोएजर 1 एंड वोएजर 2।
लेकिन यहाँ पे जब मैं Apollo Mission की बात करता हूँ तो Apollo Mission की जो स्पेसिफिक trajectory है उसके पीछे का कारण ये है कि मुझे वो रास्ता चाहिए जो कि सेफ हो, जो कि फ्यूल भी कम मांगे, जो एनर्जी बचाए और जिसके अंदर हमें एक गारंटी मिले। अब बात यह है दोस्तों, गारंटी जब दी दी जा सकती है जब आपके जो रेफरेंस हैं वो काफ़ी स्टेब्लिश्ड और काफ़ी पुराने और काफ़ी स्टैंडर्ड हों, जैसे कि अपने अर्थ और मून। ये कुछ मिलियन सालों से हैं और अगले कुछ मिलियन सालों तक रहेंगे, तो इनका अगर रेफरेंस लेते हैं, इनकी अगर गारंटी लेते हैं तो अपन यूनाइटेड बैंक ऑफ सन में भी अकाउंट खोल सकते हैं। मजाक की बात अलग करें दोस्तों, तो बात ऐसी है कि जब मैं अर्थ से निकलता हूं, मैं अर्थ से एक स्पेसक्राफ्ट को लॉन्च करता हूं, तो मुझे फ्यूल चाहिए अर्थ की ग्रेविटी से बाहर निकल के ऑर्बिट में घूमने के लिए। वहां तक बात ठीक है, लेकिन अगर मुझे अर्थ की ऑर्बिट में नहीं घूमना है और मुझे चाँद पे जाना है तो मैं दो रास्ते पकड़ सकता हूं। अर्थ से निकलो, सीधा चाँद पे जाओ, बट वहां पे मुझे फ्यूल ज्यादा चाहिएगा। एक और रास्ता है, अर्थ से निकलो, अपने थोड़े से पाथ को टेढ़ा करो और वहां पहुंचो जहां पे चाँद पहुँचने वाला है तीन चार दिन बाद। क्यों? क्योंकि आप आराम से चलते हुए जा रहे हैं। अब इस चीज को अपन समझ लेते हैं दोस्तों। अब अगर अपन इसको देखें दोस्तों, तो ये मान लो कि ये है अपनी अर्थ, ठीक है, और यहां पे है मून। जब मैंने लॉन्च किया है मेरे स्पेसक्राफ्ट को, अब जब ये स्पेसक्राफ्ट अपना डिस्टेंस ट्रेवल करते हुए पहुंचेगा तो मैं इसको एक ऐसे पॉइंट पे पुश करूँगा जहाँ पे घूमते घूमते मून पहुँच जाए। यानी बाय द टाइम मेरा स्पेसक्राफ्ट डिस्टेंस ट्रेवल करते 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 चाँद वाली ऑर्बिट तक पहुंचेगा, तो मैं ये चाहूँगा कि वो उस पॉइंट पे मैं रखूँ जहाँ पे, जहाँ पे मैं चाँद को सामने से कन्फ्रंट करूँ। यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज हो सकती है दोस्तों। पहली पॉसिबिलिटी कि चाँद को मैं सामने से कन्फ्रंट करूँ, दूसरी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि चाँद जो है, मून जो है, मैं उसको पीछे से जाके पकड़ूं। अब यहाँ पे देखो भाई, नियम कानून भी ये कहते हैं कि बैक स्टैबिंग करना अच्छा नहीं, आप पीछे से जाके किसी को सरप्राइज मत करो, ये कहा जाता है ना। ग्रेविटी के मामले में भी ऐसा ही है, अगर आप पीछे से जाके सरप्राइज करोगे तो चाँद जो है वो थोड़ा स्टार्टल्ड हो जाएगा, और जब स्टार्टल्ड होगा तो वो एनर्जी देगा, और जब एनर्जी देगा तो आपका जो स्पेसक्राफ्ट है वो because of the gravity assist, in this case when you are trying to approach the moon from the back side, तो ग्रेविटेशनल स्लिंग शॉट और ग्रेविटी असिस्ट वाली मैं बात करूँ तो यहाँ पे मेरे स्पेसक्राफ्ट को और ज्यादा, और ज्यादा पुश मिलेगा मोमेंटम का, वो थोड़ी सी चाँद से एनर्जी निकाल लेगा और, और तेज भागेगा। अपने को चाँद पे जाना है या चाँद से और दूर जाना है? हमें चाँद पे जाना है। चाँद पे जाना है तो भाई ये प्लान काम नहीं करेगा, तो क्या करेगा? तो हम चाँद को सामने से पकड़ेंगे। जब मैं चाँद को सामने से पकड़ूँगा तो चाँद का जो मोशन है, चाँद का जो खुद का रोटेशन है और चाँद की जो वेलोसिटी का पाथ है, वो क्या करेगा, मेरे स्पेसक्राफ्ट को बोलेगा कि भाई यहाँ पे एनर्जी ट्रांसफर होगा और आपको थोड़ा सा स्लो पड़ जाना है और जो स्पेसक्राफ्ट है वो ग्रेजुअली स्लो डाउन हो जाएगा और वहाँ पे चाँद उसको अपनी ऑर्बिट में एब्जॉर्ब कर लेगा। और now we are going around the moon. So what we did, we prepared our rocket, we put the satellite, we launch to the moon and then moon grabs us, right? अब इसी कॉन्सेप्ट को दोस्तों अपन कैरी फॉरवर्ड करते हैं तो देखो क्या होगा। अब मान लो अपन इस पूरे कॉन्सेप्ट को जो यहाँ पे अपन देख रहे हैं, अपन इसको ये मान के करते हैं कि जो अपना चाँद है और जो धरती है वो एक जगह पे फिक्स है, ठीक है, एक जगह पे फिक्स है। अब जब मेरा स्पेसक्राफ्ट अर्थ से लॉन्च हुआ तो उसने चाँद को आगे से पकड़ा, चाँद ने उसको घुमाया और मैं घूम के वापस धरती पे आया। ये हो गया 8 का फिगर। ये जो फिगर है थोड़ा स्क्यूड इसलिए है क्योंकि यहाँ पे ये जो पॉइंट है ये वो पॉइंट है जहाँ पे मैं कह सकता हूँ ग्रेविटीज जो है थोड़ी सी बैलेंस हो रही है। लेकिन अगर सच्ची में देखा जाए तो ना तो चाँद अपनी जगह रुका हुआ है ना अर्थ अपनी जगह रुकी हुई है। तो होता क्या है, होता ये नहीं है। अगर अब मैं तुमको एक और फिगर दिखाऊं तो उस फिगर से अपने को पता चलेगा कि एक्चुअली होता क्या है। Now if you look at this particular figure तो अपन देखेंगे कि अर्थ यहाँ है, पहले हमारा जो trajectory है वो चाँद के चारों तरफ घूम रहा है, लेकिन अब चाँद मूव कर गया है। जब चाँद मूव कर गया तो 8 नहीं बन रहा है, बन वैसा ही फिगर रहा है जहाँ पे अपन चाँद को आगे से पकड़ के ला रहे हैं और जब वापस आ रहे हैं तो घूम के वापस अर्थ पे आ रहे हैं। ये अपने को फिगर में दिख रहा है, लेकिन क्योंकि चाँद का भी रिलेटिव मोशन है, जब मेरा स्पेसक्राफ्ट चाँद पे पहुँचा तो वो फिगर 8 नहीं बन रहा है। लेकिन इफ आई अज्यूम कि चाँद अपनी जगह फिक्स है, अर्थ अपनी जगह फिक्स है, तो इस trajectory को अगर मैं ओवरलैप करूँगा we will get the figure 8। तो दोस्तों ये था, देखो एक बहुत छोटा सा, बहुत बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट है ग्रेविटेशनल स्लिंगशॉट और ग्रेविटी असिस्ट का। यहाँ पे उसको अपने अपोजिट वे में यूज किया, मैंने वोయేजर में यूज किया उसको स्पीड बढ़ाने के लिए, यहाँ पे मैंने यूज किया स्पीड घटाने के लिए। अब तुम बोलोगे कि ऐसा किया क्यों गया, क्योंकि दोस्तों अगर बात करें Apollo 13 मिशन की, तो Apollo 13 जो मिशन था उसमें मिशन के बीच में ही प्रॉब्लम आ गई थी ऑक्सीजन फ्यूल टैंक में। तो उस मिशन में अब प्रॉब्लम ये थी कि अब मैं लैंड नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि जो पार्ट था जिसको चाँद के चारों तरफ घूमना था, जब बाकी एस्ट्रोनॉट्स लैंड करते वो घूमने वाला जो पार्ट था उसमें प्रॉब्लम आ गई थी। वहाँ पे इसी trajectory को स्पेसिफिकली यूज किया गया था। ये वो trajectory है जहाँ पे आप चाँद से फ्री में वापस आ सकते हो। इनफैक्ट आप ये कह सकते हो कि अगर आप अपने स्पेसक्राफ्ट को बिल्कुल भी कुछ भी टच भी ना करो, कोई एक पर्टिकुलर उसका ऑपरेशन भी ना हिलाओ, तो भी ये ऐसी trajectory है जो आपको अपने आप घुमा के अर्थ पे ले आएगी। You have to do nothing, you don't even have to fire a single thruster. अगर फायर भी करना पड़ेगा तो वो भी बहुत छोटा मोटा मिनिस्क्यूल फायरिंग होगी। यानी आप ये कह सकते हो कि विश्वास रखो, NEWTON साहब की ग्रेविटी पे। यहाँ पे यहाँ पे NEWTON साहब की ग्रेविटी पे विश्वास रखना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि ग्रेविटी इज अ फिनोमेना। और मैं बात करूं एल्बर्ट आइंस्टाइन साहब की, तो यहाँ पे जो फोर्स लग रहा है, जो trajectory है, जो मोमेंटम ट्रांसफर है, वो अपने को थोड़ा सा समझ में नहीं आएगा। लेकिन अगर सर आइजैक NEWTON को अपन यहाँ ले आते हैं और उनको बोलते हैं साहब आपकी ही ग्रेविटी को यूज करते हैं, आपकी डेफिनेशन को यूज करते हैं, तो क्या आप हमें चांद से घुमा के वापस धरती पे पहुंचा दोगे? तो बोलेंगे यार इट्स क्वाइट सिंपल। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मोमेंटम है, यहाँ पे एनर्जी है, यहाँ पे वेक्टर है, यहाँ पे कैलकुलस है और यहाँ पे ग्रेविटेशन है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा video about the lunar trajectory of the Apollo mission, किस तरीके से उनने एक बेसिक फिजिक्स के प्रिंसिपल को यूज किया और they took out so many successful missions. Apollo ने तकरीबन 12 एस्ट्रोनॉट्स को चांद पे उतारा और उनको सेफली वो अर्थ पे भी ले आए। और हर बार, हर बार एक ही बात का ध्यान रखा गया कि we have to approach the moon from the front. So दोस्तों अगर पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर दबा देना। मिलेंगे अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद। तो दोस्तों मजा आया ना? एक्चुअली ये जो वीडियोस होते हैं ना, ये अपनी इनक्विजिटिवनेस को, अपनी ईगरनेस को, फिजिक्स को जानने की जो अपनी इच्छा है ना, उसको काफी बढ़ा देते हैं। अगर उसी के साथ, उसी के साथ इन्हीं वीडियोस के साथ अगर वही मेंटर तुमको फिजिक्स पढ़ा भी दे तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। यानी मैं कहूंगा कि भाई मेरी तो पांचों उंगलियां क्या दसों उंगलियां मेरी घी में आ जाएंगी। सो दोस्तों ऐसी एक अपॉर्चुनिटी मैं तुम सब बच्चों के लिए लाया हूं। मैं अनअकैडमी एटम्स यूट्यूब चैनल पे फ्री में सबको लाइव फिजिक्स पढ़ाता हूं, रोज लाइव आता हूं यूट्यूब चैनल अनअकैडमी एटम्स पे। मैं पढ़ा रहा हूं जेई के लिए फिजिक्स, चाहे वो जेई मेन हो चाहे एडवांस हो। रेदर मैं बोलूंगा दोस्तों इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे जो फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, I am there for you, I am teaching it completely and totally free for you guys. तुम सबके लिए मैं लाइव और फ्री पढ़ा रहा हूँ। अपार्ट फ्रॉम दैट दोस्तों, मैं अनअकैडमी ऐप पे भी स्पेशल क्लासेस ले रहा हूँ जो कि फ्री होती हैं और वो भी लाइव क्लासेस होती हैं। और वहाँ पे भी मैं सभी बच्चों को गाइड कर रहा हूँ और मेंटर कर रहा हूँ फिजिक्स के लिए। लेट्स अंडरस्टैंड physics. Physics से अपन प्यार करना सीखें, फिजिक्स को अगर अपन समझें तो अपने कॉन्सेप्ट्स रॉक सॉलिड हो जाते हैं। और अगर एक बार कॉन्सेप्ट्स रॉक सॉलिड हो गए दोस्तों तो नंबर भी आएंगे, अच्छा परफॉर्मेंस भी होगा और मन से डर भी निकल जाएगा। अगर तुमको मेरे को सर्च करना है अनअकैडमी ऐप पे तो तुमको सर्च करना पड़ेगा Manish ISRO, M A N I S H I S R O, Manish ISRO. ये मेरा आईडी है दोस्तों, जिससे कि तुम मेरे को सर्च कर सकते हो, मेरे को फॉलो कर सकते हो, मेरे को रिव्यूज दे सकते हो और अपना प्यार दिखा सकते हो। अगर तुम किसी भी सब्सक्रिप्शन को लेना चाहते हो अनअकैडमी ऐप पे, या तुम फ्री क्लासेस को अनलॉक करना चाहते हो तो फ्री क्लासेस को अनलॉक करने के लिए you can use the code Nimbus. बिल्कुल अपना दिल वाला निम्बस, प्यार वाला Nimbus, N I M B U S, Nimbus का कोड यूज करोगे दोस्तों तो जितना भी फ्री मटेरियल है सब अनलॉक हो जाएगा तुम्हारे लिए। और अगर तुम कोई सब्सक्रिप्शन लेते हो, कोई लॉन्ग टर्म कोर्स की प्लानिंग करते हो अनअकैडमी ऐप पे, तो वहां पे भी N I M B U S तुमको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिलाएगा दिल से, प्यार से। तो दोस्तों फिर से बता दूं, मैं हूं तुम्हारा mentor friend ManishPurohit। Unacademy Atoms YouTube channel पे रोज आता हूं, लाइव फिजिक्स पढ़ाता हूं फील के साथ रॉक सॉलिड कॉन्सेप्ट्स बनाने के लिए। चाहे तुम कोई भी हो, NEET aspirant, JEE aspirant, K V P Y, N S E P, कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, फिजिक्स तुमको मैं पढ़ा दूंगा। Apart from that Unacademy app पे भी आता हूं in special live classes. See ya there दोस्तों, लव यू ऑल, जय हिंद।